हरे कृष्णा हरे कृष्णा साथियों। पिछले वीडियो में हमने प्रयोगवाद देखा था और जो दो पार्ट में था और प्रयोगवाद पूरा हो चुका था और मैंने आपको वहाँ पर जो मेन मेन राइटर है उसके वो बता दिए थे। वैसे तो हमारी क्लास नहीं होने वाली थी, जैसा कि मैंने आपको टेलीग्राम पे मैसेज कर दिया था, लेकिन कुछ बच्चों के कमेंट्स आए और उन्होंने कहा कि मैम प्लीज़ क्लास को आप रेगुलर रखें, बहुत ज़्यादा अंतर हो जाएगा। और सही कहूँ तो क्लास नहीं लेने की स्थिति में हूँ, लेकिन फिर भी आप सभी की इतनी रिक्वेस्ट थी तो फिर मैंने सोचा कि ठीक है, कोशिश करूँगी मैं और समय निकाल के और ये हमारी क्लास हो रही है। छोटी छोटी समस्याएँ आ जाती है जीवन में, इस वजह से कभी कभी थोड़ा सा ब्रेक लंबा भी हो जाता है। वैसे मैं नहीं चाहती आपका नुकसान करना, लेकिन जानबूझ के मेरा ऐसा कोई मंतव्य नहीं है कि अंतर करूँ, मैं इतना गैप करके रखूँ क्लास में, लेकिन करना पड़ता है कभी कभी लेकिन फिर भी हमारी क्लास हो रही है। लेकिन हाँ अब कल की क्लास, परसों की क्लास मैं पहले नहीं कह सकती, क्योंकि थोड़ा सा बहुत टाइट शेड्यूल में हूँ अभी, तो इस वजह से। अभी भी मैं सुबह जल्दी उठ के और ये क्लास ले रही हूँ, है ना, नींद पूरी नहीं है, फिर भी मैं, मैंने उठी, मैंने कहा ये क्लास ले लेती हूँ आपकी, ताकि बच्चे परेशान ना हो। तो हम चल रहे थे हिंदी साहित्य के इतिहास में, आधुनिक काल में, प्रयोगवाद, प्रगतिवाद सब कुछ हो गया। और हाँ, एक सबसे अच्छी गुड न्यूज़ बता दूँ, आप सब पूछा करते थे मैडम कितना रजिस्टर के कितने पेज है, कितने रजिस्टर है, तो आप सभी बहुत बहुत बधाई के पात्र हैं कि एक रजिस्टर हमारा कंप्लीट हो चुका है। यानी हमने एक रजिस्टर पूरा कंप्लीट कर लिया। 343 लास्ट पेज नंबर है उसके, और प्रयोगवाद वहाँ तक हो गया। ये दूसरा रजिस्टर हमारा स्टार्ट हो गया है और अब हम आगे इसी को कंटिन्यू करेंगे। तो जिस तरह से आपने अपने अंदर पेशेंस रखा और उस रजिस्टर को कंप्लीट किया, तो आप सभी वाकई बहुत ही बधाई के पात्र हैं, बहुत ही प्यारे स्टूडेंट हैं। तो इस रजिस्टर को भी अब हम आज से स्टार्ट कर रहे हैं। ऐसे तो पेज नंबर इसका एक आएगा जहाँ तक मुझे लग रहा है। हाँ, पेज नंबर एक और दो ही है, क्योंकि वो जैसे आप कंफ्यूज ना हो, वो तीन सौ तैंतालीस लास्ट पेज नंबर था, क्योंकि वो रजिस्टर कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। यहाँ पर वापस ये नया रजिस्टर है, तो ये page number one two three वापस ये वाला स्टार्ट है, तो आप कंफ्यूज नहीं होना कि मैम ये कौन से पेज नंबर है, ठीक है ना। एक रजिस्टर कंप्लीट था, तीन सौ तैंतालीस लास्ट पेज नंबर था, दूसरा रजिस्टर चालू है। आप चाहें तो तीन सौ चौवालीस, तीन सौ पैंतालीस लिख सकते हैं, यहाँ पर अलग लिखा है वन टू थ्री फोर, जैसा आपको सही लगे वैसा आप इसमें कर सकते हैं। तो कंफ्यूज बिल्कुल ना होइएगा। और हाँ, मुझे बहुत अच्छा लगा कि कल वैलेंटाइन डे पे सभी कृष्ण भक्तों को बहुत बहुत शुभकामनाएँ, बहुत बहुत प्यार। और मेरी स्कूल के बच्चों ने मुझे विश किया था, हैप्पी वैलेंटाइन डे मैम। तो विश करते वक्त उनके अंदर एक हिचक सी थी, कुछ अलग सी भावना, जैसा कि हम सभी जानते हैं। पर कल मैंने उन्हें उनका अर्थ बताया। अब कितना अच्छा बता पाई, कितना नहीं है नहीं जानती, पर हाँ जितना, जितनी मुझे ईश्वर ने बुद्धि दी और जितना मैं इस कार्य को कर सकी, तो मुझे आप सबके कमेंट्स मिले, बहुत ही अच्छे, बहुत ही प्यारे। पहले सोचा था कि क्या पता ऐसा वीडियो देख के लोग कुछ कहेंगे और हंसेंगे और उल्टा सोचेंगे, लेकिन बहुत अच्छा लगा कि आप भी भारतीय संस्कृति को मानते हैं, जानते हैं, समझते हैं। और हमारी भारतीय संस्कृति ऐसी है, हम शरणागत की रक्षा करते हैं, हम लोगों के प्रति सहानुभूति रखते हैं, प्रेम रखते हैं, एक दूसरे को आगे बढ़ाने की भावना रखते हैं। यही हमारी भारतीय संस्कृति में प्रेम का परिचायक है और यही होगा। और इसी के साथ कल हमारा ब्लैक डे भी था, क्योंकि फोर्टीन फेब को वैसे तो लोग वैलेंटाइन डे के नाम से जानते हैं, लेकिन हमारे देश के लिए बहुत ही दुर्भाग्य की बात रही कि पुलवामा में जो अटैक हुआ था और हमने हमारे जवानों को खो दिया था, तो इसका भी एक तरह से अलग ही है। तो कल दोनों चीज़ें थी, एक हमारे लिए ब्लैक डे था, वो तो था ही सही, लेकिन वैलेंटाइन डे रियल में है क्या? वो एक अलग चीज़ है जो हमारी भारतीय संस्कृति, भारतीय दर्शन की एक अलग ही पहचान है पूरे विश्व में। तभी तो हमारे भारत को आर्यावर्त कहा जाता है, तभी तो इसे रसिकों की धरती कहा जाता है, है ना। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। समकालीन साठोत्तरी कविता। 1960 के बाद हिंदी कविता अनेक रास्तों से होती हुई आगे बढ़ी। अकविता, समकालीन कविता, साठोत्तरी कविता आदि नाम हिंदी काव्य जगत में प्रचलित रहे। 1960 के बाद हिंदी के पुराने कवियों के काव्य संग्रह भी प्रकाशित हुए। महादेवी वर्मा का काव्य संग्रह अग्नि रेखा, सॉरी ये कोई सॉफ्टवेयर अपडेट हो रहा है बीच में, इस वजह से ये दिक्कत आ रही है। हाँ, कोई सॉफ्टवेयर अपडेट हो रहा था ऑटोमेटिक, इस वजह से ये परेशानी आई। तो हम यहाँ थे। 1960 के बाद हिंदी के पुराने कवियों के काव्य संग्रह भी प्रकाशित हुए। महादेवी वर्मा का काव्य संग्रह अग्नि रेखा 1960 में उनकी मृत्यु उपरांत यानी मृत्यु के बाद प्रकाशित हुआ। यानी अग्नि रेखा महादेवी वर्मा का एक काव्य संग्रह 1960 में इनकी मृत्यु के बाद प्रकाशित हुआ।
माखनलाल चतुर्वेदी का एक काव्य संग्रह है धूम्र वलय, इसका प्रकाशन भी उनकी मृत्यु के बाद हुआ। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की एक रचना आती है सांध्य कांकली, सांध्य कांकली भी उनकी मृत्यु के बाद प्रकाशित हुई, ठीक है। नागार्जुन की लंबी कविता है भूमिजा, इस भूमिजा का प्रकाशन भी उनके निधनोपरांत हुआ था। सुदामा पांडे, लीलाधर जगूड़ी, चंद्रकांत देवताले, आलोक धनवा, मंगलेश डबराल, राजेश जोशी, ऋतुराज आदि साठोत्तरी कविता के प्रमुख कवि हैं। उन्नीस में अकविता आंदोलन का उदय हुआ। मोस्ट लाइन। जगदीश चतुर्वेदी के संपादन में उन्नीस सौ छियासठ में अकविता पत्रिका का प्रकाशन आरंभ हुआ। ये लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। देखो, जगदीश चतुर्वेदी और जगदीश गुप्त दोनों चीज़ें आपको अलग-अलग है, अलग-अलग याद रखनी है। कैसे? यहाँ लिखा है जगदीश चतुर्वेदी और इनके संपादन में उन्नीस सौ छियासठ में अकविता पत्रिका का प्रकाशन आरंभ हुआ और ये है एक नई कविता पत्रिका, ये उन्नीस सौ चौपन में जगदीश गुप्त और रामस्वरूप चतुर्वेदी दोनों का है, ठीक है। अब देखो 1942 में आती है एक रचना अग्नि वीणा और एक आती अग्नि पंखी। क्यों लिखी मैंने ये यहाँ? क्योंकि यहाँ है महादेवी वर्मा का अग्नि रेखा, ठीक है। इसी के सिमिलर ये दो रचनाएं थी, इसीलिए लिख दी ताकि जब भी हम पढ़ें तो हम कंफ्यूज ना हो। अग्नि वीणा कन्हैयालाल सेठिया, अग्नि पंखी सूर्यबाला, ठीक है। आगे अब है प्रयोगवाद के समय तीन कवियों ने मिलकर प्रपद्यवाद शीर्षक से एक काव्य संग्रह का प्रकाशन करवाया। बहुत इंपॉर्टेंट है, या फिर इसे हम नकेनवाद भी कहते हैं, ठीक है। नाम है प्रपद्यवाद या फिर ये आएगा यहाँ पे नकेनवाद। क्या है ये? नलिन विलोचन शर्मा, केशरी कुमार सिंह, नरेश मेहता। ये देखिए, ये है न, न से नलिन, ये है के, के से केशरी और ये है न, वापस नरेश मेहता। इसीलिए इसे नकेनवाद, एक शॉर्ट ट्रिक भी है नकेनवाद या प्रपद्यवाद को याद करने की कि इसमें राइटर कौन कौन से, ठीक है। अब आगे देखिए, वाम कविता युयुत्सावादी कविता के प्रवर्तक कौन थे? शलभ श्री राम सिंह थे। वातायन पत्रिका के संपादक थे हरीश भादानी, जो कि बीकानेर थे। आज की कविता के प्रवर्तक माने जाते हैं। समकालीन कविता का प्रवर्तक डॉक्टर विश्वम्भरनाथ उपाध्याय को माना जाता है। सनातनी सूर्योदयी कविता के प्रवर्तक है सॉरी वीरेंद्र कुमार। अब इतना जल्दी उठाओगे तो नींद ही आएगी मुझे, इसीलिए बीच बीच में ऐसा हो रहा है। लीलाधर जगूड़ी, बलदेव खटीक बहुचर्चित कविता है। नाटक जारी है, रात अब भी मौजूद है। बची हुई पृथ्वी अनुभव के आकाश में चाँद, यानी ये किसके हैं? ये लीलाधर जगूड़ी के हैं। अलग अलग राइटर की अलग अलग रचनाएँ हैं, आपको परेशान नहीं होना है, याद रखनी है, ठीक है। समय लगेगा लेकिन मज़े लेके पढ़िएगा, बोर बिल्कुल नहीं होना है। कैसे याद होगी? जितनी बार पढ़ेंगे, बार बार पढ़ेंगे, बार बार आंखों के आगे से निकलेगी, वैसे याद होंगी। और मुझसे पूछा है बच्चों ने, मैम आपने इसमें सन नहीं लिखवाए कि आधुनिक काल की प्रत्येक रचना का आप सन भी लिखवाइए। तो देखिए सन इसमें नहीं है, और अगर मैं सन इसमें लिखवाऊंगी तो ये इतना बोरिंग हो जाएगा ना आपका पढ़ना कि आप पागल हो जाएंगे, क्योंकि आपकी नज़र सन पे जाएगी फिर रचना पे जाएगी, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न हो जाएगा। और इस वजह से मैंने भी यहाँ सन पे कोई ध्यान नहीं दिया। सन को याद रखने का एक ही तरीका है, और मैं कितनी बार बता चुकी हूँ, पुराने पेपर सॉल्व कीजिए, यूजीसी नेट के प्रतियोगिता साहित्य का पेपर सॉल्व कीजिए और उसी से होगा ये क्लियर, ठीक है। यहाँ सिर्फ रचनाएं हैं, अगर आपको सन याद रखने हैं तो आप, आपको वो यूजीसी नेट के पेपर वाली जो बुक है करनी ही होगी। सुदा सुदामा पांडे धूमिल, संसद से सड़क तक, कल सुनना मुझे, सुदामा पांडे का प्रजातंत्र। जो मेन मेन रचनाएं उनके सन लिखे हुए मिल जाएंगे आपको, है ना। उन्नीस सौ उन्यासी में कल सुनना मुझे काव्य संग्रह के लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। अब आते हैं हमारे राइटर उदय प्रकाश, इन्होंने लिखा है सुनो कारीगर अबूतर कबूतर। फिर है मणि मधुकर जो कि राजस्थान के निवासी हैं, इन्होंने लिखा है बलराम के हजारों हाथ। आगे है चंद्रकांत देवताले, हड्डियों में छिपा ज्वर, दीवारों पर खून से लकड़बग्गा हंस रहा, रोशनी के मैदान की तरफ। अब है मंगलेश डबराल, पहाड़ पर लालटेन, घर का रास्ता।
नंद किशोर आचार्य, है ना, ये बीकानेर के और चौथे सप्तक के कवि भी हैं। जल है जहाँ वह एक समुद्र था, शब्द भूले हुए रेत राग। ठीक है, अगला राइटर है श्रीकांत वर्मा। क्या लिखा है इन्होंने? जलसाघर, भटका मेघ, दिनारंभ, माया दर्पण, गरुड़ किसने देखा है, मगध। अगले राइटर आते हैं अरुण कमल, अपनी केवल धार, सबूत नए इलाके में। और अगले आएँगे हमारे दुष्यंत कुमार, बहुत ही फेमस है, हिंदी में गजल विधा के प्रतिष्ठापक, सूर्य का स्वागत, आवाज़ों के घेरे में, साए में धूप, एक कंठ विश्व पाई। ठीक है, ये रचनाएँ हैं, देखो बहुत ही कम कम पढ़ाऊँगी मैं यहाँ आधुनिक काल में, क्योंकि आधुनिक काल अपने आप में बहुत ही बड़ा एक टास्क है हमारे लिए, है ना। जितने पेज मैं आपको भेज रही हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा मैं पाँच छः सात आठ, इससे ज़्यादा नहीं पढ़ाऊँगी हर वीडियो में। आप दिन में ये बस एक काम करिए, कम से कम इसको जो मैंने आज पढ़ाया जैसे ही है ना, आप इसको दिन में कम से कम भी चार से पाँच बार पढ़िए, बहुत ज़रूरी। अगर आप चार से पाँच बार इसे बार बार पढ़ेंगे, जिस दिन मेरा वीडियो आता है लिख लीजिए, फिर चार से पाँच बार पढ़िए, बिल्कुल गहन चिंतन कीजिए इस पर, लिख लीजिए थोड़ा कहीं, तो ये आपको क्या होगा, साथ के साथ याद होती जाएंगी। लेकिन अगर आपने मेरा वीडियो आया वो देखा और लिखा और अगले वीडियो का इंतज़ार करने लगे और खाली नोट्स भरने में लगे रहे, तो फिर ये आपके लिए बहुत हेक्टिक हो जाएगा। लास्ट तक भी ये रचनाएं आपको याद नहीं होगी, क्योंकि अब रचनाएं ही रचनाएं हैं, इसका आप ध्यान रखिए। तो आपको इनको क्या करना है, साथ के साथ रोज़ मतलब पढ़ना है, और मैं साथ के साथ इसका जो भी आ, मेरा नोट्स है इसका पीडीएफ में भेज दूँगी, ताकि आप फटाफट से उतार के और फटाफट से करें। हमेशा तो मैं भूल जाती हूँ, क्योंकि आपको पढ़ा के मैं स्कूल चली जाती हूँ, तो जब स्कूल से वापस आती हूँ तो फिर मैं पीडीएफ भेजती हूँ, पर अभी मैं आपको पीडीएफ भेज दूँगी, तो आप इसे लिख लीजिए, फिर चार से पाँच बार आंखों से निकाल लीजिए और आप करके ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत बेनिफिट होगा और मज़ा भी आएगा। नहीं तो खाली आप लिखने में रह जाएंगे तो ये बोरिंग हो जाएगा और बहुत गुस्सा भी आएगा फिर आपको। ठीक है, कंफ्यूज ना होना है, नया रजिस्टर है इसीलिए पेज नंबर एक है ये, तो एक रजिस्टर कंप्लीट कर चुके हैं हम। और अगर आप पहली बार मुझे सुन रहे हैं, जो बच्चे सुन रहे हैं, जो मुझसे जुड़े हैं, उनको तो पता ही है ये पीडीएफ कहाँ मिलेगी, पर अगर आप पहली बार सुन रहे हैं तो टेलीग्राम पे आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी, वहाँ से आप लिख लीजिए। ठीक है, तो कल के वीडियो में हम आगे का पार्ट पढ़ेंगे। हरे कृष्णा, राधे राधे।